विल्कम बच्चों, तो हमारा ट्रिग्णोमेटर चलो था और लास्ट इसमें आपको एक टेस्ट दी गई थी जिसमें ये 10 क्वेश्चन थे, MCQs थे और उसमें आपको आपको आप्शन दी गई थे और उनको आपको घर पे सॉल करना था और उनकी फोटोस मुझे भेजना था लेकिन इसके पहले भी कुछ ऐसा ही हुआ था, लेकिन कुछ बच्चों ने बहुत बड़ी डिमांड रखी थे कि सर हमको जो क्वेश्चन आप देते हो, हम सॉल तो कर भी रहे हैं, लेकिन हमें एक्स्प्लेनेशन भी चाहिए, तो बच्चों उनकी खास डिमांड पर ये व ये सब चीजे मालूम चाहिए, मैंने आपको पढ़ाया है, स्क्वेर वाला टाइप क्या है, 90 मैनस वाला टाइप क्या है, स्पेशल एंगल्स क्या है, ये सब सब चीजे, बस उसकी आपने तयारी करके रखनी चाहिए, तो चलो पहला क्वेश्चन लेते हैं हमारे पास है, पहला क्वेश्चन है हमारे पास आप देखिए, वहाँ पर है साइन 30 प्लस कौस 30, ठीक है, माइनस यहाँ पर है साइन 60 प्लस कौस 60, अब मेरे पास बच्चों दो रास्ते, या तो क्योंकि मैंने कहा था 30 30, ये 60 60, ये स्पेशल आइंगल है, या तो स्पेशल आइंगल को स साइन धरी क्या है? है साइन धर्टी है 1 था, यह था, मैंने कहा था आपसे 31, साइन धर्टी पर जाओ, साइन गया गयता अपोजिं अपोजिट अपॉंन हाईवटेनस यांने 1 बाइ 2, प्लस आगे मुड़ो पट से कॉस 30 तो यहाँ पे फिर से 30 पे आगे कॉस क्या गएता अजिसंट हाइपोटेनस मतलब यह बन जाएगा रूट 3 बाइ 2 ठीक है माइनस अब फिर से साइन 60 तो चलो 60 पे उंगली रफो 60 आगे साइन क्या गएता अपोजिट अपोन हाइपोटेनस यानि आपका अंसर होगा रूट 3 बाइ 2 प्लस कॉस 60 है फिर से 60 पे गए कॉस क्या कही था अजिसंट अपोन हाइपोटेनस मतलब यह बन जाएगा 1 बाइ 2 ठीक है बच्चो चलो इसको आप सॉल करना शुरू कर दो यह 1 बाइ 2 प्लस रूट 3 बाइ 2 अब देखो माइनस है तो सब के साइन चेंज होंगे यानि रूट 3 बाइ 2 माइनस 1 बाइ 2 अब देखो यहाँ पर यह 1 बाइ 2 माइनस 1 बाइ 2 कैंसल उसके बाद रूट 3 बाइ 2 माइनस रूट 3 बाइ 2 cancel यहाँ पे कुछ नहीं बचा और जब addition suppression में कुछ नहीं होता तो उसका मतलब होता है बच्चो 0 यहने आपका जो पहिला यह हमारे पास मैं answer heading डाल देता हूँ यहाँ पर ठीक है? सो जब आपका पहिला होगा उसका answer होगा 0 यह आपको द्यान में रखना है ठीक है? चलो पट से लेते हैं दूसरा आगे बढ़ते हैं क्या है हमारे पास? देखो वहाँ पर है 1030 upon यहाँ पर है cot 60 अब इसको भी solve करो 1030 30 पे चले गए 10 क्या कहता? opposite adjacent यहने आपका answer होगा 1 upon root 3 ठीक है? चलो cot 60 है 60 पे चलो 60 पे क्या है? यहाँ पर अब cot क्या कहता? cot कहता adjacent opposite यहने यह भी आगए आपका 1 by root 3 अब अब देखो उपर में भी 1 by root 3 है नीचे में भी 1 by root 3 पूरा कड़ गया आपका answer कितना होगा बच्चो यहाँ पर 1 है ठीक है? सो हमारे पास होगा second का answer यहाँ में लिख देता हूँ वो है आपका answer 1 ठीक है? चलो next के तरब चलते third थर्ड देखो क्या है? क्या का हूँ उन्होंने ब्राकेट में दिया है क्या है? साइन 45 प्लस यहाँ पर है cos 45 इसके लिए मेरे पास 90 root 2 ऐसी में ने ट्रिक बताय थी डाइगराम से सब समझा दिया था चलो अब साइन 45 है चलो 45 पर आगे साइन, साइन गया गए था अपोजिट और हाइपोटेनस यहाँ आपका answer होगा 1 अपोटेनस यहाँ आपका answer होगा तो बच्चो वैसा ही रखना पड़ता है और numerator के addition यहाँ पर subtraction बोलो 1 प्लस 1 यहाँ पर आएगा 2 चलो solve करो मैं आपको कई बार कह चुका हूँ यह जो 2 है, इस 2 को हम factorize कर सकते root 2 into root 2 तीक है? और नीचे में है आपका root 2 तो एक-एक root 2 cancel कर दो तो आपका answer हो जाएगा कितना root 2, तीक है? तो आपका answer कितना आने वाला है? root 2, so third में आपका answer होगा root 2, ठीक है बच्चो तो इस तरह से आपको करते जाना है चलो, आगे बढ़ते हैं question number 4 है यह question 4, देखो क्या है आपके पास? It is 2 tan 30, देखे? upon, next है 1 minus tan square 30, अब देखो, यह 2 तो है, ठीक है? अब tan 30, तो 30 पे आजाए tan, tan क्या कही था? opposite और adjacent, मतलब 1 upon root 3 ठीक है? चलो, नीचे में यह 1 है, minus tan 30, फिर से tan 30 क्या होगा? 1 upon root 3 बट उसका square होगा, यह solve करते, देखो, यहाँ पे multiplication है तो 2 upon root 3 upon नीचे में देखो, क्या है? यह 1 है, minus square करो तो 1 का square 1, और root 3 का square 3 हो जाएगा, अब इसको solve करना शुरू कर दो, चलो, मैं यहाँ पे solve करता हो, थोड़ा इसको मिटा देता हो में हमको space मिल जाएगे, ठीक है? चलो, देखो, उपर में तो 2 by root 3 है ही, नीचे में देखो, cross करो 3 1 जा 3, minus 1 मतलब यह बनेगा 2 by 3 ठीक है? तो आप इसको देखो आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर यह 2 to cancel हो जाएगा ठीक है? या पिर आप ऐसा कर सकते हो यह 2 by root 3 है और आप इसको पल्टा दो तो 3 by यह बन जाएगा 2, आप इसको solve करो 2 to cancel होगा, फिर बचेगा 3 by root 3, जैसे यहाँ पर किया था, 2 by root 2 था उसको factorize किया, तो 3 को भी root 3 into, root 3 में factorize कर दो, और यह होगा तो एक एक कट जाएगा, आपके पास बचेगा root 3, आपके पास tan 60 की बात करो, फिर से एक बर देखो यह हमारे पास है 31, 60, root 3 92, ऐसा है, तो देखो वाला tan 60 क्या है, tan 60 यहाँ पर जाएंगे, ठीक है, tan क्या कहिता, opposite adjacent, मतलब root 3 upon 1, इसका मतलब सीधा-सीधा root 3, तो tan 60 कितना होगा root 3, इसका मतलब इन पूरे को अपसॉल करें, तो भी root 3 आता, और simply tan 60 की बात करें, तो वो भी क्या आता, root 3 आता, तो इसका मतलब यह है, कि this complete system it is equal to tan 60 और इसलिए वहाँ पर जो option था वो option हमारा रहने वाला है tan 60, यहन्ने उन्होंने कहा था कि यह किसके साथ मैच करता है तो यह मैच करता है tan 60 के साथ में, ठीक है बच्चो इस प्रकर से आपको करते जाना है ठीक है, तो चलो यहाँ पर बराबर वीडियो को बराबर देखा करो ताकि आपको हर एक चीज़ complete हो जाए, चलो अब हमारे पास है question number 5 यहाँ पर लिता हो मैं question number 5 आपके लिए, क्या दिख रहा यहाँ पर? देखो, 9 6 square theta minus 9 tan square theta so, I write here 9 it is 6 square theta minus 9 tan square theta, बच्चो आपको जो दिख रहा नो वो करो, मुझको दिख रहा कि दोनों में 9 है, मैं 9 को बाहर निकाल देता हो so, take out 9 common so, यहाँ पर बच्चेगा square यहाँ पर बच्चेगा tan square theta, ठीक है? चलो, यह तो 9 है, सबको मालूम है 6 square का फारे विला, क्या लिखके दिया है मैंने आपको, 1 plus tan square theta minus tan square theta, ठीक है? तो यह है 9, अब देखो न, आप ही देखो यहाँ पर क्या नजर आ रहा? हमारे पास यह है, 5 question हम पढ़े है अभी और भी 5 question हम इसको पढ़ना बाकी है अभी पढ़ते हम थोड़ी ही देर में तो चलो बच्चो, अभी हमारे पास है question number 6 तो question number 6 को देखो, मैंने थोड़ी space ज़्यादा लिए है क्योंकि यहाँ पर आपको देखते ही बंद रहा है कि हमको बहुत सरा बड़ा सा multiplication करना पड़ेगा, चलो देखो क्या है यहाँ पर, देखो क्या दिया है 1 plus tan theta plus sec theta second bracket है, वहाँ पर देखो आप 1 plus cot theta minus, यहाँ पर दिख रहा है मुझे, cos theta ठीक है बच्चो, चलो इसको solve करना शुरू करते है, simple है, कुछ और methods हो सकती है, मैंने कहा कि एक question की एक नहीं, दो, नहीं, तीन, तीन method भी हो सकती है जो easy लगी वो करो, सबसे पहले तो दिमाग में यहाँ आता कि यहाँ पर 2 bracket का multiplication है, तो भई कर लो एक bracket के हर एक से दुसरे bracket के हर एक को multiply कर दो यहने पहले देखो, पहले में किस से multiply करूँगा 1 से, 1 से सब को multiply, लेकिन आपको मालू में 1 से किसी को भी multiply कर दो, तो answer तो वही हाता है, तो पूरा का पूरा, I write here, 1 plus, देखो आप quarter theta है, minus यह है, cos theta ठीक है, चलो, अब हम second से शुरू करते है, tan theta तो tan theta से सब को multiply करना, तो देखो plus tan theta बनजा tan theta दुसरा है, plus यहाँ पर है tan theta into, यह बनेगा cot theta minus, फिर से tan theta minus tan theta into cos theta, हो जाएगा, चलो, अब है plus, प्लस देखो यह सेख theta बनजा, मैं लिह लिखता हो यहाँ पर sec theta, sec theta into cot theta है, plus sec theta into cot theta, ठीक है और minus, यहाँ पर है sec theta into cos theta, यहाँ पर लिखो देथा हूँ SEC theta into cos theta, ठीक है यहाँ पर एक छोटा सा cot theta का मतलब cos theta upon sin theta minus cosec theta का मतलब 1 upon sin theta plus tan theta का मतलब sin theta upon cos theta. बुलते जाओ, tan theta, देखो, tan theta का मतलब sin theta upon cos theta into cot theta का मतलब cos theta upon sin theta minus, माइनस यहां पर देखो 10 theta 10 theta का मतलब क्या है sin theta upon cos theta into cose theta का मतलब 1 upon sin theta plus यह देखो 6 theta का मतलब 1 upon cos theta plus 6 theta cot theta है 6 का मतलब 1 upon cos theta into cot का मतलब cos theta upon sin theta minus यहाँ देखो यह सेख ठीटा है यहने one upon cos theta into cos theta का मतलब one upon sin theta है ऐसा अब जो जो cut pit होता है जो भी करना है वो करना हो देखो यहाँ पर यह one मैं लिखता हूँ as it is ठीक है one हो गया अब यह हमारे पास है plus cos theta और यह है sin theta मैं इसके पास देखो मैं इसके पास इस चीज़ को ला ल प्लस sin theta upon cos theta अब देखो यह है minus one upon sin theta ठीक है यह भी हो गया अब यहाँ साइन साइन कट होगा ठीक है cos cos कट होगा यहाँ बचेगा one minus ठीक है चलो यहाँ पर sin sin कट होगा तो बचेगा one upon cos यानि one upon cos theta ठीक है प्लस आगे देखो यह है one one upon cos theta ठीक है फिर यहाँ पर फिरसे है यह cos cos कट जायेगा तो बचेगा plus one upon sin theta ठीक है यहाँ पर देखो minus यहाँ दिकता है one one टा one होगा और नीचे है cos theta into sin theta यह बनगे स्टेफ चलो, अब देखते क्या क्या होता, यहाँ पर देख लेते हैं, यह देखो, 1 और 1 यह बन जाएगा 2, ठीक है, इन दूनों में मैं करता हूँ, cross multiplication, देखो, sin sin क्या होगा, sin square theta, plus cos cos होगा, cos square theta, अब यहाँ बनेगा, sin theta into cos theta, ठीक है, अब देखो, यह 1 by, minus 1 by sin theta, और plus 1 by sin theta, cancel, यहाँ पर देखो, यह 1 upon cos theta minus में, ठीक है, 1 upon cos theta plus में, तो यह भी कट जाएगा, चो सामने बचेगा, minus 1 upon cos theta into sin theta, और बच्चों हम सब को मालूं है, यह 2 तो है, plus sin square theta plus cos theta, इने के आता 1, और नीचे होगा, sin theta into cos theta minus 1 upon, cos theta sin theta है, तो मैं sin theta into cos theta तो लिखी सकता हूँ, ठीक है, अब आप ही देखो, यह पूरा का पूरा, सेम है, एक plus में, minus में, कट जाएगा, तो answer कितना आएगा, हमारा, 2 आएगा, ठीक है, सो हमारे पास, 6th number के question का answer आएगा, 2, मैं यहाँ लिख देता हूँ, question number 6 का answer है, 2, तो बच्चों इस प्रकार से solve करना होता है, पैनिक नहीं होना प complete लग रहे है, मैं थोड़ा रुख जाता हूँ, तो देखो, यहाँ पर थोड़ा correction था, आपने correction कर लिया है, 7 में है, दिया है आपको, tan a is equal to 3 by 2, then we have to find cos a, ठीक है, तो चलो काम करते है, यह हमारे पास है, 7th question, क्या दिया आपको, जो दिया है, उसको पहले लिख लो, tan a is equal to क्या दिया, 3 by 2 है, और निकालना क्या है, cos से, तो मैंने कहा था आपको, जो भी आपको लगता हूँ, tan a है, तो मैं square वाला फारविला देखता हूँ, तो चलो बताओ, हमारे पास क्या है, we have, ठीक है, tan का square वाले के साथ जोड़ी है, 6 square, तो 6 square is equal to 1 plus क्या है, tan square a, ठीक है, च 9 by 4 is equal to, cross करो, तो क्या होगा, 4 बन जा, 4 plus 9 upon 4, यानि ये बन जाएगा 13 upon 4, तो ये बन गें दूस्तों, 6 square is equal to, तो हम बुलते है, square गया रहे गया, इसका square root आया, यानि यहाँ पर होगा, ck is equal to square root of 13 by 4, तो 13 का square root है, जही से का तैसा, और 4 का square root है 2, ठीक है, लेकिन बच्च अब क्या है, 1 upon cos है, 1 upon cos है, सामने है, root 13 by 2, अब इसको उल्टा कर दो, cos को उल्टा करेंगे, ठीक है, तो सामने में भी उल्टा करो, so 2 by root 13, ठीक है, तो आपका answer क्या हो जाएगा, 2 by root 13 हो जाएगा, यानि 7 का answer यहाँ पर है, 2 by root 13, ठीक है, चलो, अब question number 8 को देखो, question 8 में क क्या दिया आपको, sin A is equal to 1 by 2, ठीक है, तो चलो, sin की जूड़ी किसके साथ है, square हमें, yes, sin square plus cos square, तो भी हाओ, चलो, बताओ क्या है, बोलो, फटा-फट, क्या है, sin square A plus cos square A is equal to 1, value रखो, sin square A, मतलब 1 by 2 का square, plus cos square A is equal to 1, यह बन जाएगा, 1 by 4, plus cos square A is equal to 1, इसको transfer करो, तो cos square A is equal to 1, minus 1 by 4, इसको solve करेंगे, तो 4 बन जाएगा, minus 1 upon 4, तो अंसर होगा, आपका 3 by 4, ठीक है, अब यह cos square है, इसलिए हम चाहते हैं कि cos A, square गया रे गया, square root, आय रे आया, यहाँ यहाँ पर होगा, root 3 by 2, ठीक है, अब बात है, कि उन्होंने पूचा है, cot A, तो cot A का मतलब बताओ क्या है, cot A is equal to होता है, cos A upon sin A, ठीक है, तो देखो, cos A, cos A की value क्या आ चुकी है, root 3 by 2, और sin A की value उन्होंने खुद दी है, 1 by 2, अब 2, 2, 2 cancel हो गया, इसलिए, cot A जो है, वो बन गएगा हमारा root 3, cot A कितना बन गएगा root 3, ठीक है, यान्दे हमारा question number 8 जो है, उसका answer होगा root 3, ठीक है, ठीक है, तो इस प्रकार से हमको करना होता है, ठीक है, अब हमारे पास क्या है, हमारे पास question number 9, question number 10 है, तो मुझे थोड़ सा इसको भी लिखने के लिख लिया है, चलो, अब इसको हम solve करते हैं, थोड़ा दोर को रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर 75, 15, 35, 55, ऐसे angles भी रहें, मैंने कहा था, हमारे 5 special angles है, उस पेसे था, 0, 30, 45, 60, 90, इसके अलावा कुछ और angle दी दिया जाए, तो simple सा, simple काम करना था हमको, कि हम यहाँ पर 90 minus वा cot cot tan, sec, cosec, cosec, sec, और इधर से अगर theta है, तो उदर 90 minus theta, जो भी angle इधर होगा, उदर 90 minus होगा, तो pair अगर आती है, तो किसी एक को बदलना, जैसे कि, cosec है, तो cosec के साथ किसकी pair है, sec की है, तो इन दोनों में से किसी एक को बदलो, चाहे आप जिसको भी बदलो, ठीक है, फिर tan theta है, tan theta की pair है, cot, ठीक है, तो दोनों को नहीं बदलना, किसी एक को बदलना, तो एक काम करता है, मैं यहाँ पर cosec को बदल देता हूँ, तो sec को नहीं बदलोंगा, यहाँ tan को बदलता हूँ, तो cot को नहीं बदलोंगा, ठीक है, तो देखो, cosec को बदलते हम, मैं किस-किस को ब आएगा 90 माइनस अब यहाँ पर क्या है यहाँ पर है 75 प्लस ठीटा ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा इसका सेक अब इसको as it is रहने दो यह है सेक 15 माइनस ठीटा मैंने कहा था बदलना नहीं माइनस यहाँ पर टैन है तो टैन गया रहे गया कॉट आया रहे आया साथ में 90 माइनस लाया और यह एंगल है 55 प्लस ठीटा ठीक है और इसको as it is रहने दो कॉट 35 माइनस ठीटा ठीक है चलो अब सौल करना शुरू करो थोड़ा डैरेक करते यह है सेक ठीटा ठीक है स्वरी सेक अब देखो ना यह यहाँ पर माइनस होगा तो 90 माइनस 75 तो 90 माइनस 75 होगा 15 ठीक है और माइनस है तो यहाँ साइम चेंज होगा यहने माइनस ठीटा यह हो गया अब अल्रीड यहाँ है माइनस सेक 15 माइनस ठीटा है ठीक है माइनस यहाँ पर देखो कॉट है आप देखी यहाँ पर 90 माइनस 55 तो यह आजाएगा आपका 35 और प्लस का बनेगा माइनस ये ठीटा और माइनस आगे में है कॉट 35 माइनस ठीटा और आप देखो ये ये सेम है लेकिन एक प्लस एक माइनस कैंसल ये यहाँ पर हमारे पास प्लस है यहाँ पर ठीक है ये ये सेम है एक माइनस एक प्लस पूरा कड गया इसलिए हमारा आंसर ह होगा 0, हमारा आंसर होगा 0, इसलिए 9th का आंसर है 0, ठीक है, और चलो, एक last question हमारे पास है, question 10, क्या कहता, cos alpha plus beta दिया है 0, क्या दिया उन्होंने, cos alpha plus beta is equal to 0 दिया है, और उन्होंने पूचा कि sin alpha minus beta कितना होगा, कोई tangent वाली बात नहीं, मैं बार बार का है, अभी भी कहे रहा क्या है, cos गया रे गया, यहाँ पर आएगा sin, साथ में आएगा 90 minus, जो है वो लिको, alpha plus beta हो जाएगा, is equal to 0, ठीक है, अब solve करना शुरू करते थे, यहाँ पर एक काम करते, यहाँ थोड़ा सा बदलाव करते, alpha और beta का काम पहले करते, ठीक है, अब देखो, cos alpha plus beta is equal to 0 है न, मै चार्ट में देखो या पिर मैंने भी बतायता, cos 90 का मतलब 0, क्या होता है, cos 90 का मतलब 0, यहाँ लिखेंगे, बट हमारे पास है, cos 90 is equal to 0, अब देखो, इसकी भी value 0 है, इसकी भी value 0 है, मतलब यह, और यह same होगा, यहनी क्या होगा, देखो, cos alpha plus beta is equal to क्या होगा, cos 90, अब दोन plus beta is equal to 90, alpha plus beta is equal to क्या बनेगा, 90 बनेगा, चलो solve करते हैं, alpha is equal to 90 minus beta बन जाएगा, alpha is equal to क्या बनेगा, 90 minus beta, अब हमको निकालना क्या है, देन, sin alpha minus beta निकालना है, now, क्या दिया है, उन्होंने चलो बताओ, क्या है, sin alpha minus beta, तो एक काम करते हैं, यह sin तो है, अब alpha, alpha की value आप क्या रख दो, yes, 90 minus ये बीटा, और already कौन है, minus बीटा है, इसको solve करना शुरू करो, ये होगा, sign, यहाँ पर ये 90 minus minus, देखो, दोनों minus है, तो minus 2 बीटा हो जाएगा, अब हम इसको बदलते, sign गया रे गया, cos आया रे आया, यहाँ पर बुलेंगे, cos, साथ में क्या होगा, 90 minus आएगा और 90 minus क्या होगा, ये ब्रैकेट, यानि 90 minus twice बीटा, ठीक है, अब आप देखो, यहाँ पर open करो इसको, तो ये बनेगा, 90, sign, change, 90 minus का, plus twice बीटा, और आप देखो, finally, cos, 90, 90, cancel, ये बनेगा, twice बीटा, यानि हमारे इस चीज़ का, जो answer है, वो होगा, cos, twice बीटा, इसलिए हमार 10th option, 12th, MCQ में होगा, cos, twice, बीटा, ठीक है, तो इस परका से, जो हमने MCQ लिये थे, जो हमने चीज़े लिये थे, वो चीज़े यहाँ पर पूरे clear होती है, I hope कि आपने भी ऐसा है, ठीक है, तो एकदम, या पिर दुसरे पद्दत इसे solve किया होगा, कोई फरक नहीं पड़ता अंजर से मतलब है, ठीक है, या फिर कुछ लोगों का try करने के बाद भी नहीं आये होगा, कोई बात नहीं है, बस वीडियो को देखो, आगे पीछे करके देखो, और अब इसके बाद में, इस तरह से solve करने के लिए अपने दिमाग को sharpen करनो, ठीक है बच्चों, सो अभी के आपे रुख जाते हैं, टाटा, बाई बाई